Hello guys, Sci Seekers के एक और नए लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। गाइस आज फिजिक्स का लेक्चर होने वाला है। फिजिक्स में मैंने आपको स्फेरिकल मिरर वाली सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन कर दी थी। आप अगर नहीं पढ़े तो पीछे के वीडियो में जाकर चेक कर सकते हैं। तो आज जो अपना टॉपिक है वो refraction पर होने वाला है। तो हम लोग अभी तक देख रहे थे किसी भी प्लेन मिरर के सामने अगर कोई लाइट रे आ रही थी तो वो स्ट्रेट चल रही थी। जैसे कोई प्लेन मिरर ये रखा हुआ है, इसके सामने लाइट रे आ रही है और इस मिरर पर टकरा भी रही है, तब तक ये स्ट्रेट चल रही है। तो स्ट्रेट कब तक चलती रहती है? हम ऐसा कह सकते हैं कि क्या लाइट का जो पाथ है हमेशा स्ट्रेट होगा? तो ऐसा हम नहीं कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक ही मीडियम था, था इस वजह से लाइट जो है स्ट्रेट पाथ में चल रही थी। लेकिन अगर वहीं पे अगर देखा जाए, देखो एक लाइट रे एयर से आ रही है और एक इसके सामने एक मैंने मोटा ग्लास स्लैब रख दिया, तो क्या यहाँ भी स्ट्रेट चलेगी? नहीं, यहाँ पर जब लाइट इंसिडेंट होती है इस ग्लास स्लैब पर तो कुछ अपना पाथ से डेविएट हो जाती है, अपना रास्ता भूल जाती है, रास्ते से अपने हट जाती है, तो यहाँ पर स्ट्रेट नहीं चल रही। तो हम कह सकते हैं कि जो लाइट रे है वो हमेशा स्ट्रेट नहीं चलती, अगर मीडियम बदल जाता है तो वो अपना डायरेक्शन चेंज कर लेती है चलने का। आपने नोटिस किया होगा, जैसे आपने देखा होगा कि आप किसी बॉटल में पानी भर के रखते हैं और बॉटल ट्रांसपेरेंट है, आप देखेंगे जो बॉटल का बेस या बॉटम होता है वो थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है। तो वो ऊपर कैसे उठ जा रहा है? वो इस लाइट के डायरेक्शन को चेंज कर लेने की वजह से उठ जा रहा है। बहुत बार देखा होगा, मान लो मैंने ये लेटर कुछ लिखा हुआ है, इसके ऊपर आपको स्केल रख देते हो, आपने देखा होगा स्केल रख देते हैं जब हम किसी लेटर के ऊपर लिखे हुए लेटर या पेज पर, तो हमको जो वहाँ पर लेटर लिखा हुआ है वो थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ दिखता है। तो क्यों होता है? इसी लाइट के रास्ते के बदलाव की वजह से होता है। तो मैं ये चीज़ समझाने के लिए इस वाला एग्जाम्पल फिर से ले चलता हूँ आपको। मैंने बोला कि एयर से लाइट आ रही है तो अपने स्ट्रेट पाथ में आ रही है, और ग्लास स्लैब पर जब वो इंसिडेंट होती है तो अपना रास्ता बदल लेती है, तो इसी को refraction बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखो refraction की मैंने डिफिनीशन लिखी हुई है, तो एक बार refraction की डिफिनीशन पढ़ लीजिए। The change in the direction of light when it passes obliquely from one transparent medium to another at the boundary separating the two medium is called refraction of light. समझ में नहीं आया होगा, देखो मैं समझाता हूँ कि जो रास्ते लाइट की जो रे की डायरेक्शन है अगर वो चेंज कर ले रही है, ठीक है, जब वो एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में जा रही है, ठीक है, उन दोनों की जो यहाँ पर ज्वाइनिंग है, ये एक मीडियम है एयर है, एक ये ग्लास है, ठीक है, यहाँ पर ये दोनों जो ज्वाइन हो रहे हैं, यहाँ पर आने के बाद अपने रास्ते से जो है ये चेंज कर ले रही है, डायरेक्शन चेंज कर ले रही है, रास्ता बदल ले रही है। तो क्यों बदल ले रही है? देखो ये जो मीडियम है ये एयर है, यहाँ पर एयर से लाइट रे आ रही है, यहाँ पर ग्लास है तो ग्लास के अंदर जा रही है, यहाँ पर एयर के पार्टिकल्स होंगे, यहाँ पर ग्लास के पार्टिकल्स होंगे। तो क्या होता है जब यहाँ पर लाइट आती है तो एयर के पार्टिकल से लड़ते हुए आती है, तो एक तरीके के पार्टिकल रहते हैं तो सीधे आ रही है। अब यहाँ पर पार्टिकल अलग हो जाते हैं तो अपना कुछ रास्ता चेंज कर लेती है। जैसे अब ये दोनों मीडियम है, ये एयर मैंने बोला ये एयर मीडियम है और ये ग्लास मीडियम है। तो मीडियम क्या होता है? मीडियम वह होता है जिसमें से लाइट रे पास कर रही है। ये एयर, ग्लास, वाटर, अल्कोहल, ये अलग अलग मीडियम हो सकते हैं, इनमें से लाइट रे पास करवाएं हम तो इनको मीडियम कहा जाएगा। ये अलग अलग मीडियम है, अलग अलग सब्सटेंस से बने हैं, इनकी प्रॉपर्टी भी अलग अलग होगी। अच्छा, ऐसे मीडियम को ऑप्टिकल मीडिया बोला जाता है और इनकी प्रॉपर्टी भी अलग अलग होगी। तो मैं एक प्रॉपर्टी लेकर डिस्कस करता हूँ।
मैंने बोला प्रॉपर्टीज़ अलग अलग होती हैं अलग अलग सब्सटेंस के, तो एक प्रॉपर्टी मैंने कौन सी ले ली, मान लो मैंने स्पीड ऑफ लाइट ले ली। दो मीडियम है, उनकी मैंने एक प्रॉपर्टी ले ली कि उसमें से जब हम लाइट को पास कराते हैं तो उसकी स्पीड कैसे होती है, मैंने इस प्रॉपर्टी को पकड़ लिया, ठीक है। अब इस प्रॉपर्टी को हम देखते हैं तो देखते हैं एयर में जो है light three into ten raise to power eight metre per second की स्पीड से चलती है। ग्लास में वहीं पर दो की, अ, two into ten raise to power eight metre per second से चल रही है। वाटर में two point two five into ten raise to power eight metre per second से चल रही है। तो अलग-अलग जो मीडियम है उनके अलग-अलग पार्टिकल्स हैं, उनकी प्रॉपर्टी अलग है, इस वजह से सब में स्पीड चेंज हो जा रही है। अच्छा, हमने स्पीड ऑफ लाइट की बात कर ली, तो मान लो हम दो मीडियम ले लेते हैं। मैंने एक मीडियम लिया जिसमें स्पीड ऑफ लाइट मैंने देखा कि तेज़ है, ठीक है, स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा है, और एक मीडियम लिया मैंने जिसमें स्पीड ऑफ लाइट कम है। जिसमें स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा होती है उसको ऑप्टिकली रेयरर मीडियम बोलते हैं, जिसमें स्पीड ऑफ लाइट कम होती है उसको ऑप्टिकली डेंसर मीडियम बोलते हैं। अच्छा देखो मैं बता रहा हूँ, ऑप्टिकली डेंसर मीडियम है, मान लो कोई एक मीडियम है, मान लो ग्लास है, उसके जो पार्टिकल्स हैं देखो बहुत कॉम्पैक्टली पैक्ड हैं, बहुत टाइटली पैक्ड हैं। इस मीडियम में जब लाइट रेज आती है तो यहाँ पर बहुत सारे पार्टिकल्स हैं ना, ये टाइटली पैक्ड हैं, ये टाइटली पैक्ड हैं तो क्या होता है, लाइट इनसे टकराते हुए पास होती है। जब इतने सारे पार्टिकल से टकराती है लाइट तो लाइट जो है उसकी स्पीड कम हो जाती है, ठीक है। इसीलिए बोला जा रहा है कि जहाँ पर स्पीड कम होगी वहाँ का जो मीडियम होगा वो डेंसर होगा, मतलब बहुत टाइटली पैक्ड होगा। अगर स्पीड ज़्यादा है तो मतलब कि वहाँ का मीडियम रेयरर था, वहाँ के पार्टिकल्स टाइटली पैक्ड नहीं थे, इस वजह से स्पीड ज़्यादा हो जा रही थी। अब हम देखते हैं कि कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होता है, रिफ्रैक्शन आखिर हो क्यों रहा है। तो ये जो चेंज हो जा रहा है, इस स्पीड की लाइट में जो चेंज हो जा रहा है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही है, इसी वजह से रिफ्रैक्शन होता है। ये देखो लाइट रे आ रही है, एयर से आ रही है, एक मैंने ग्लास स्लैब रखा था, अब यहाँ पे प्रॉपर्टी अलग हो गई, यहाँ पे मीडियम अलग हो गया, ठीक है, क्योंकि जो अलग-अलग मीडियम होते हैं उनकी प्रॉपर्टी उनकी प्रॉपर्टी अलग-अलग होती है, तो स्पीड में चेंज आ जाता है, और स्पीड में चेंज आ जाता है तो लाइट अपने पाथ से डेविएट हो जाती है। यही है कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। गाइस तो मैंने बोला कि हमने दो मीडियम लिया, ठीक है, एक मैंने लिया जिसमें स्पीड स्लो थी, एक मैंने लिया जिसमें स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा हो जा रही थी। तो जिसमें स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा हो जा रही थी हम उसको कौन सा मीडियम बोले थे, वो रेयरर मीडियम हो रहा था। जिसमें स्पीड ऑफ लाइट स्लो हो जा रही थी उसको हम डेंसर मीडियम बोल रहे थे। तो उसी को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने इस पेज पर सारी डिटेल्स लिखी है कि मैंने लाइट को पास कराया किसमें से, रेयरर मीडियम से। जब हम लाइट रे को किसी रेयरर मीडियम में पास कराते हैं गाइस, तो जो, अ, रिफ्रैक्टेड लाइट रे है वो थोड़ा सा बेंड हो जाती है नॉर्मल की तरफ। तो हम इसमें क्या देखते हैं, अगर इसको इधर से जाना चाहिए था, ये इसका पाथ होना चाहिए था, तो अगर ये एंगल ये एंगल फिर बराबर होता, लेकिन जब ये झुक गई है नॉर्मल की तरफ तो एंगल ऑफ इंसिडेंस ज़्यादा हो जा रहा है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन से। और वहीं पर हम देखें कि अगर लाइट रे को डेंसर मीडियम में पास कराया जाए, ये मान लो कोई मीडियम है, ठीक है, यहाँ पर लाइट रे आ रही है एक मीडियम से और ये दूसरा मीडियम है, ये जो दूसरा मीडियम है गाइस ये डेंसर है। अगर डेंसर मीडियम में लाइट जाती है तो क्या होगा, अपने जो नॉर्मल से वो दूर दूर की तरफ भागने लगेगी। तो हम इसमें क्या पाते हैं कि जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होता है वो एंगल ऑफ इंसिडेंस से बड़ा होता है। और मैंने दोनों मीडियम को आपको डिफ्रेंशिएट करना बताया कि जहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा होती है उसको रेयरर मीडियम बोलते हैं, जहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट कम मिलती है हमको उसको डेंसर मीडियम बोलते हैं। तो रेयरर डेंसर आपको क्लियर हो गया होगा, और कब किधर लाइट रे बेंड करती है ये भी आपको क्लियर हो गया होगा, क्योंकि इस पर क्वेश्चन बनेंगे और आगे के कॉन्सेप्ट भी इस पर बेस्ड हैं। एक नोट मैंने यहाँ लिखा है, अगर किसी लाइट रे को हम एक मीडियम से दूसरे मीडियम में पास कर रहे हैं और उसको हम 90 डिग्री पर इंसिडेंट कराएँ, मतलब कि वो 90 डिग्री पर उस सरफेस से इंसिडेंट कराएँ, तो क्या होता है गाइस, यहाँ पर कोई भी डेविएशन नहीं देखा जाता है किसमें, रिफ्रैक्टेड लाइट रे में। तो यहाँ पर देखो ये सीधे पास हो जा रही है। जैसे मैंने आपको मिरर में बताया था कि लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन बताए थे, रिफ्लेक्शन वाले टॉपिक में जब हम मिरर पढ़ रहे थे तो मैंने उसमें आपको कुछ लॉज बताए थे। तो वैसा मिलता जुलता लॉ यहाँ भी है। पहला लॉ है जो इंसिडेंट रे है और जो रिफ्रैक्टेड रे है और जो नॉर्मल है, ये सब एक प्लेन में लाई करते हैं। देखो ये इंसिडेंट रे है, ये रिफ्लेक्टेड रे है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है और ये नॉर्मल है। तो ये एक ही प्लेन में लाई कर रहे हैं, इस पेपर के प्लेन में, ये पेपर है ना, इस पेपर के प्लेन में लाई कर रहे हैं, सारी चीज़ें इस पेपर के प्लेन में है। अगर ये ऊपर उठ जाती है किसी और डायरेक्शन में होती तो पेपर के प्लेन से बाहर हो जाती, लेकिन ये सारी चीज़ें एक ही प्लेन में है। तो वही पहला लॉ कह रहा है। और दूसरा लॉ कह रहा है हमको, अगर हम साइन ले लें किसका, एंगल ऑफ इंसिडेंस का और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन के साइन का रेशियो ले लें तो हमको कांस्टेंट मिलेगा। मतलब कि साइन आई, इस एंगल का साइन ले लें इंसिडेंस का और साइन रिफ्रैक्शन का साइन ले लें, sine i by sine r ले लें तो ये कांस्टेंट रहेगा। और इसी कांस्टेंट को refractive index बोलते हैं। अब refractive index क्या होता है, ये अपना अगला टॉपिक है और इसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, और ये थोड़ा कंफ्यूजिंग भी है, इसमें से क्वेश्चन भी आते हैं तो इसको ध्यान से पढ़ना। अब refractive index पे आ जाते हैं। तो चलो मैंने एक लाइट रे ले ली और मैंने दो मीडियम ले लिया, एक मीडियम ये है, एक मीडियम ये है, ये एयर है गाइस, ये ग्लास है, ठीक है। अब लाइट रे एयर से आ रही है और यहाँ पर इंसिडेंट होने के बाद अगर ये एक ही मीडियम होता तो स्ट्रेट चली जाती, लेकिन यहाँ पर मीडियम चेंज हो गया, इस वजह से लाइट जो है अपना पाथ चेंज कर ले रही है, ठीक है। चेंज कर ले रही है तो हम इस एंगल को ले ले रहे हैं, इस एंगल को ले ले रहे हैं, इन दोनों के साइन का रेशियो ले ले रहे हैं, तो हमको क्या मिल रहा है, कांस्टेंट। और इसी को refractive index बोलते हैं। refractive index को या तो एन से डिनोट करते हैं या तो म्यू से डिनोट करते हैं। और अगर ऐसे लिखा आ जाए वन म्यू टू, तो इसका मतलब क्या है, जो लास्ट में लिखा रहे मतलब उसका refractive index की बात कर रहा है। तो इसका मतलब हो गया, इस वाले सेंटेंस का मतलब हो गया, इस वर्ड का, ये आपको बार बार देखने को मिलेगा कि इसका मतलब हुआ कि refractive index of medium two with respect to medium one, दो के refractive index की हम बात कर रहे हैं पहले मीडियम के रिस्पेक्ट में, ठीक है। अब यहाँ पर देखो उल्टा लिखा है मैंने, यहाँ पर लिखा है टू म्यू वन, मतलब इसका क्या हुआ, वन लास्ट में है, तो इसका मतलब ये हो गया कि refractive index of medium one with respect to medium two. अगर इसका क्या मतलब था, refractive index of medium two with respect to one. ये दोनों चीज़ें देखो कंफ्यूजिंग है, ध्यान से इसको समझ लेना, ठीक है। तो गाइज अभी तक मैंने बात की refractive index की किसके टर्म में, एंगल के टर्म में, कि अगर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन के साइन का रेशियो लेते हैं तो हमें एक कांस्टेंट मिलता है, उसी को refractive index बोलते हैं।
अगर हम इसको स्पीड के टर्म में बोलें कि एक लाइट रे है जो एक मीडियम में किसी स्पीड से जा रही है और वो दूसरे मीडियम में पहुंचने के बाद, मतलब कि रिफ्रैक्ट होने के बाद किसी और स्पीड से जा रही है, तो इसका refractive index कैसे लिखा जाएगा। तो इसी का refractive index लिखने के लिए मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ है। मैंने एक मीडियम ले लिया, एक एयर लिया है और दूसरा मैंने ग्लास लिया हुआ है। जब एयर से एक लाइट रे आ रही है we one speed से और दूसरे में जा रही है रिफ्रैक्ट होने के बाद we to speed से, तो इसका refractive index कैसे लिखा जाएगा। तो इसका refractive index लिखा जाएगा guys, refractive index of two with respect to one, मतलब वन म्यू टू लिखा जाएगा। और जब इसको हम रेशियो के फॉर्म में लिखेंगे तो जो हम स्पीड लिखेंगे दोनों लाइट रे की, तो जो जिस स्पीड से आ रही है जब इंसिडेंस हुई है तो उसको ऊपर लिखते हैं, और जब जिस स्पीड से वो रिफ्रैक्ट हो रही है उसको नीचे लिखते हैं। टू का refractive index लिख रहे हैं तो उसकी वाली स्पीड नीचे लिखी जाएगी। मतलब कि देखो speed of light in air मैंने ऊपर लिखा है, उसका रेशियो लिखा है मैंने किससे, उस speed of light in glass से मैंने उसका रेशियो लिया है। इसी को देखो मैंने ऐसे लिखा हुआ वन म्यू टू, मतलब कि दूसरे का refractive index का रेशियो जो है पहले के रिस्पेक्ट में जब हम लेते हैं तो स्पीड ऑफ लाइट जो होती है वो we one ऊपर होती है और we to नीचे होती है। We to वाली कौन सी स्पीड है, ये ग्लास वाली स्पीड है जिसका हम refractive index ले रहे हैं। मतलब हम क्या कह सकते हैं, जो refractive index है वो इन प्रोपोर्शनल टू स्पीड है, ऐसा ये चीज़ भी बोल सकते हैं ना हम, refractive index स्पीड के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, हम जिसका refractive index निकाल रहे हैं। अगर इसी को उल्टा कर दिया जाए, टू म्यू वन कर दिया जाए, तो इसका मतलब क्या हुआ, अब वन का refractive index हम टू के रिस्पेक्ट में निकाल रहे हैं, तो वन की स्पीड मैं नीचे लिख दूंगा और टू वाले की स्पीड ऊपर लिख दूंगा। अब refractive index में एक और टॉपिक आता है, एब्सोल्यूट refractive index क्या किसको बोलते हैं, कि एब्सोल्यूट refractive index क्या होता है। तो देखो मैंने दो मीडियम लिया, ठीक है, एक मैंने एयर वाला ले लिया और दूसरा मैंने ग्लास मीडियम ले लिया। गाइज अगर कोई इंसिडेंट रे है जो वो अगर एयर से आ रही है या वैक्यूम से आ रही है, एयर हो या वैक्यूम हो, ठीक है, अगर उससे आ रही है और दूसरे किसी और मीडियम में रिफ्रैक्ट हो रही है तो इसी को एब्सोल्यूट refractive index बोलते हैं। अगर यहीं पे एक मीडियम ग्लास हो जाता और दूसरा अल्कोहल या वाटर कुछ और हो जाता तो ऐसे मीडियम को हम एब्सोल्यूट नहीं बोलेंगे। एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव मीडियम वही होता है जिसमें जो इंसिडेंट लाइट रे आ रही है वो या तो एयर से आ रही हो या वैक्यूम से आ रही हो। और गाइज एयर और वैक्यूम एक दूसरे को रिप्लेस करने वाले टर्म है आपके इस वाले टॉपिक में। मान लो अगर कहीं पे एयर लिखा हुआ है तो हम सपोज कर लेते हैं कि वो वैक्यूम में है, या वैक्यूम में है तो जो स्पीड एयर में होगी वही स्पीड वहाँ पर ले लेंगे, ठीक है, एक दूसरे की स्पीड को हम इंटरचेंज कर सकते हैं। तो अगर एयर लिखा है तो हम उसको वैक्यूम मान लेते हैं, ठीक है। इसी की डिफिनीशन मैंने लिखा है, देखो, if the incident light ray travelling through vacuum और air and then refracted in a medium then the value of refractive index is absolute refractive index. वही बोल रहा है कि अगर एयर या वैक्यूम से आ रही है और दूसरे मीडियम में पहुंचने के बाद जब रिफ्रैक्ट हो रही है तो जो, जो refractive index की वैल्यू आ रही है उसी को refractive index, absolute refractive index बोलते हैं।
अब refractive index लिखना मैंने आपको बता दिया कि कैसे लिखते हैं और कैसे बोलते हैं। तो देखो यहाँ पर एक refractive index की वैल्यू लिखी है वन म्यू टू, तो इसका क्या मतलब हुआ, टू का refractive index वन के रिस्पेक्ट में, तो इसको हम लिखेंगे sine i by sine r लिख लेंगे। इसी को उल्टा लिखा हुआ है, वन का refractive index टू के रिस्पेक्ट में, तो sine r by sine i लिख लिया। आगे ये दो मैंने इक्वेशन बना ली, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लिया, one mu two into two mu one जब कर लिया इसको sine i by sine r और दूसरे का sine r by sine i, sine r sine r cut गया, साइन आई साइन आई कट गया, one mu two into two mu one, अब ये वन के बराबर आ गया। अगर हम इसी को, अब ये वन के बराबर आ गया तो वन म्यू टू को अगर हम इस लिखें तो ये जो है इसके नीचे आ जाएगा। अब ऐसे लिख सकते हैं वन म्यू टू। अब इसी को लैंग्वेज के फॉर्म में क्या लिखा है, refractive index of one with respect to two, refractive index one, refractive index of one with respect to two is reciprocal of refractive index of two with respect to one. मतलब कि ये उसी का रेसिप्रोकल उल्टा है। देखो अगर मैं दो मीडियम ले रहा हूँ, एक ग्लास और एयर वाला, तो देखो ये जो लिखा है इसके हिसाब से हम पढ़ेंगे तो refractive index of glass with respect to air, उसकी वैल्यू कितना 1.5। अगर हमको इसी का उल्टा पूछ लिया जाए, refractive index of air with respect to glass, उसी का उल्टा पूछ लिया जाए तो उसका रेसिप्रोकल हो जाता है। यही ऊपर वाली चीज़ बता रही है आपको, तो ये वन बाई वन पॉइंट फाइव हो जाएगी, समझे। अब refractive index से मिलते जुलते तीन चार चीज़ें और बची हैं। तो सबसे पहले ये देख लो, refractive index जो होता है स्पीड ऑफ लाइट के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मैंने बताया आपको पीछे ही। तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है, अगर देखो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल एक ऐसा रिलेशन है जिस चीज़ के बीच में रहे, जिन चीज़ों के बीच में रहेगा, जैसे ये refractive index और speed of light inversely proportional है, तो अगर इसकी वैल्यू बढ़ाएंगे, हम refractive index बढ़ा दे रहे हैं तो स्पीड ऑफ लाइट कम हो जाएगी, या स्पीड ऑफ जब लाइट हम बढ़ाएंगे तो refractive index की वैल्यू कम हो जाएगी। यही इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है। तो वहीं पर ये देखो मैंने लिखा है कि रिफ्रैक्टिव ऑफ refractive index जब हम बढ़ा रहे हैं तो स्पीड ऑफ लाइट कम हो जा रही है। इसी पे बेस्ड एक क्वेश्चन है आपकी बुक, बुक का है कि किरोसिन दिया हुआ है, उसकी refractive index है 1.44, टर्पेंटाइन दिया उसका refractive index है 1.47, वाटर है उसका refractive index दिया 1.3। तो स्पीड ऑफ लाइट जो आएगी इस refractive index के हिसाब से हमें स्पीड ऑफ लाइट को सेट करना है। तो देखो सबसे ज़्यादा refractive index किसका है, सबसे ज़्यादा refractive index है टर्पेंटाइन का, उसके बाद है इसका किरोसिन का, और सबसे कम है वाटर का। तो मैंने एक रिलेशन बताया कि refractive index और स्पीड ऑफ लाइट में इनवर्स का रिलेशन होता है। जिस भी सब्सटेंस की refractive index वैल्यू जितना ज़्यादा होगी उसकी स्पीड ऑफ लाइट उतना कम होगी। तो सबसे कम वैल्यू वाटर की थी refractive index की, तो स्पीड ऑफ लाइट वाटर की सबसे ज़्यादा। उसके बाद किरोसिन की थी 1.44, उसके बाद किरोसिन, और सबसे ज़्यादा refractive index वैल्यू थी टर्पेंटाइन की, तो उसकी स्पीड सबसे कम हो जाती है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपके टेक्स्ट बुक में है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा एक दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें रिवर्सिबिलिटी। देखो यहाँ पर मैंने क्या लिया, दो मीडियम ले लिया, लाइट रे को मैंने पास कराया और दूसरे मीडियम में यहाँ पर देखो मैंने एक प्लेन मिरर रख दिया। अगर मैं प्लेन मिरर रख देता हूँ गाइस तो यहाँ पर रिफ्रैक्ट, देखो लाइट रे आई, यहाँ पर रिफ्रैक्ट हुई क्योंकि मीडियम चेंज हुआ, और अगर यहाँ पर प्लेन मिरर पर टकरा रही है तो वापस चली जाती है, अपना पाथ रिट्रेस कर लेती है।
अपना पाथ जब रिट्रेस करने लगेगी तो जब यहाँ से ये ऊपर जा रही है तो यहाँ पर देखो चलती चली गई। अब यहाँ पर मीडियम चेंज हो गया, यहाँ पर एयर आ गई और ये ग्लास था, तो जैसे ही मीडियम चेंज होता है तो ये रिफ्रैक्शन शो करता है और वापस जिस पाथ से आई होती है उसी पाथ में वापस चली जाती है। इसी को रिवर्सिबिलिटी बोलते हैं। रिफ्रैक्शन में गाइज एक और चीज़ है, इमरजेंस। इमरजेंस क्या होता है? इमरजेंस को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर देखो एक सेटअप बनाया हुआ है। एक ही देखो दो मीडियम है, एक एयर है, एक ग्लास है, ये वापस एयर है। तो एक लाइट रे है जो एयर से आ रही है, वो ग्लास पर इंसिडेंट होने के बाद उसको जाना ऐसे चाहिए था, ठीक है, अपने सीधे पाथ पे। लेकिन जब मीडियम चेंज हो गया गाइस, तो मैंने बोला मीडियम चेंज होने के बाद अपना पाथ चेंज कर लेती है लाइट रे। तो लाइट रे यहाँ पर अपना पाथ चेंज कर ले रही है, नॉर्मल की तरफ बेंड हो जा रही है। फिर ये लाइट रे आगे ट्रेवल की, अभी तक तो ग्लास था तो स्ट्रेट पाथ पर चलती आ रही थी, वापस देखो यहाँ पर मीडियम चेंज हो गया, ये एयर आ गया, तो ये अपने पाथ से फिर से हट गई। इसको जाना फिर ऐसे ऐसे चाहिए था, लेकिन ये ऐसे चली गई। तो इसी को इमरजेंस बोलते हैं। जिस मीडियम से आई थी लाइट रे उसी मीडियम में चली गई, ठीक है, इसी को इमरजेंस बोलते हैं गाइस। अब इस ये वाला एंगल एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया, ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हो गया और ये एंगल ऑफ इमरजेंस हो गया। तो हम क्या देखते हैं, जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है इमरजेंस के केस में, वो एंगल ऑफ, अ, इमरजेंस के बराबर होता है। अब ये इमरजेंट लाइट रे है, ये इंसिडेंट लाइट रे है, ये रिफ्लेक्टेड लाइट रे है। और देखो ये अपने पाथ पर ऐसे चल रही थी, जिस जितना ये अपने पाथ से डिस्प्लेस हुई है, देखो यहाँ पर शुरू में चली ऐसे, जाना इसको ऐसे था, तो जितने पाथ से डेविएट हुई है अपने, इसको लेटरल डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। जिस पाथ जितना डिस्टेंस ये डिस्प्लेस हो गई है, इसी को लेटरल डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, ठीक है। अगर देखो मैंने बोला कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस बराबर हो जा रहे हैं, अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो कर दिया जाए तो एंगल ऑफ इमरजेंस भी जीरो हो जाएगा। मतलब ये एंगल ऑफ इंसिडेंस मैंने अगर इसको ऐसे ले आया, मैं इसको इसी पाथ पर लेकर चला जाऊं, तो ये रिफ्लेक्ट होने के बाद, रिफ्लेक्ट होने के बाद जब वापस जाएगी तो यहाँ पर जाएगी, एंगल ऑफ इमरजेंट भी यहाँ पर जीरो होगा। ये वाली चीज़ टी आई आर में यूज होती है, आगे की क्लासेस में आप समझेंगे। अब यहाँ पर मैंने क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए दिया हुआ है। क्वेश्चन कह रहा है कि एक लाइट रे है जो एयर से आ रही है और ग्लास में एंटर कर रही है, और ग्लास का refractive index हमको दिया है 1.50। फिर ये पूछ रहा है कि जो लाइट रे आई है एयर से, जब वो ग्लास में एंटर कर रही है तो उस लाइट रे की स्पीड क्या होगी। और यहाँ पर देखो वैक्यूम में जितनी स्पीड है, यहाँ पर हमको three into ten raise to power eight दिया हुआ है। तो मैंने आपको सबसे पहले ही बताया था कि जो एयर है इसको हम वैक्यूम मान लेते हैं, ठीक है। तो ये तो ये क्वेश्चन इनडायरेक्टली हमको वैक्यूम की स्पीड दे रहा है, मतलब कि हमको एयर की स्पीड दे रहा है। तो speed of air three into speed in air, speed in air three into ten raise to power metre per second, ये हमको दे दे रहा है क्वेश्चन में। <clears throat> स्पीड इन ग्लास हमसे पूछ रहा है, हमको निकालना है स्पीड इन ग्लास। जो फॉर्मूला होता है अगर उसके टर्म में लिखें तो हम refractive index को इस तरीके से लिख सकते हैं, refractive index of glass with respect to air, और अपने को refractive index ऑफ ग्लास दिया, इस वजह से मैंने ऐसे लिखा। तो इसकी वैल्यू अपने को कितनी दी है, 1.50। अगर जब हम इसको लिखते हैं तो जो ग्लास की स्पीड होती है, मैंने बोला जिसके निकालते हैं उसकी स्पीड नीचे में लिखते हैं, तो स्पीड इन ग्लास यहाँ पर लिख लेंगे जब इसको रेशियो के फॉर्म में लिखते हैं तो जिस चीज़ की यहाँ पर refractive index हम ले रहे हैं उसकी जो स्पीड होती है उसको हम नीचे लिखते हैं और यहाँ पर लिखेंगे speed of air, speed in air, sorry light की स्पीड एयर में। तो refractive index की वैल्यू तो अपने को 1.50 दी है और अपने को वैक्यूम की दी है स्पीड, तो वैक्यूम मतलब एयर की स्पीड दे रही है। तो जब एयर की स्पीड दे रही है तो यहाँ पर हम एयर की स्पीड लिख लेते हैं three into ten raise to power eight और यहाँ पर लाइट की स्पीड लिख लेते हैं। अब लाइट की स्पीड निकालने के लिए क्या किया हमने, three into ten raise to power eight upon one point five zero और इसको जब आप डिवाइड कर लोगे तो ये आ जाएगा one point five in two times हो जाएगा two into ten raise to power eight metre per second. तो जो स्पीड ऑफ लाइट होगी ग्लास में उसकी स्पीड होगी two into ten raise to power eight metre per second. अब जो अपना अगला क्वेश्चन है इसमें बोल रहा है कि if the refractive index for light going from air to water is 1.3, मतलब कि जो लाइट है वो कहाँ से जा रही है, एयर से जा रही है वाटर में, ठीक है, और इसकी वैल्यू अपने को कितना दी है 1.3, ठीक है। उसके बाद क्या बोल रहा है, what will be the refractive index for light going from water to air, और वाटर से एयर में जब जाएगी तो refractive index क्या होगा, यही पूछ रहा है। तो इसी का उल्टा ही तो पूछा है। देखो मैंने बोला था कि ये रेसिप्रोकल होता है, अब ये उल्टा पूछ लिया तो हम रेसिप्रोकल कर लेंगे। अब इसका refractive index जब हम लिखेंगे तो हम लिखेंगे one upon one point three three, यही निकाल लीजिए, इसकी वैल्यू जब आप डिवाइड करके निकाल लेंगे तो वही refractive index की वैल्यू होगी। अब मैंने refractive index भी बता दिया, refraction क्या होता है बता दिया। तो जो अपना अगला टर्म आता है कि लेंस से refraction कैसे होता है, तो लेंस से refraction कैसा होता है, तो लेंस सबसे पहले तो आपको लेंस को जानना होगा क्या होगा। जो लेंस होता है अपना, कोई एक ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है जो दो रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस से बाउंडेड हो। अपन जब स्फेरिकल मिरर्स पढ़ रहे थे तो मैंने क्या बोला था कि एक ग्लास का हेलो स्फीयर लेते हैं हम, उसमें से थोड़ा सा पोर्शन कट कर लेते हैं, उस कटे हुए पोर्शन को अगर हम इधर पॉलिश्ड कर देते हैं तो कॉन्वेक्स बना लेते हैं, इधर पॉलिश करते हैं, इधर से रिफ्लेक्शन कराते हैं तो कॉन्केव बना लेते हैं। लेकिन गाइस लेंस में ऐसा नहीं होता है, इसमें एक ही रिफ्लेक्टिंग सरफेस से काम हो जा रहा था, लेकिन लेंस के लिए, लेंस बनाने के लिए अपने को दो रिफ्लेक्टिंग सरफेस चाहिए होता है। तो हम क्या लेते हैं, दो स्फीयर, स्फेरिकल बॉडी लेते हैं। अब दोनों स्फेरिकल बॉडी को हम दो तरीके से जोड़ते हैं। अगर हम उसको एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करा दें, एक के ऊपर एक ऐसे ओवरलैप करा दें, उसके बाद जब हम बनाएं इतना पोर्शन कट कर लें तो ये कॉन्वेक्स लेंस बन जाता है। और हम दूसरे को अगर ऐसे रख दें और इसको ऐसे ऐसे कट कर लिया जाए, ऐसे ऐसे कट कर लिया जाए, तो ये जो दूसरा वाला लेंस बनता है ये कॉन्केव लेंस बनता है। तो अपने को दो स्फीयर की ज़रूरत पड़ रही है अपने किस में, लेंस बनाने के लिए। और स्फेरिकल मिरर जो था एक ही स्फीयर से काम हो जा रहा था। अब गाइस जो अपने प्लेन मिरर और स्फेरिकल मिरर वाले में टर्म से aperture, focal length, centre of curvature, सारी चीज़ें यहाँ भी फॉलो होंगी। बस यहाँ पर हमें दो सेंटर ऑफ कर्वेचर मिलेंगे। वहाँ पर हम एक ही मिरर ले रहे थे, हॉलो स्फीयर ले ले रहे थे, तो उसमें एक ही सेंटर ऑफ कर्वेचर आ रहा था। लेकिन यहाँ पर हम दो स्फीयर यूज कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर दो सेंटर ऑफ कर्वेचर मिलेंगे और हमें दो सेंटर ऑफ कर्वेचर, दो फोकस मिलेंगे लेंस में। ठीक है गाइज, ये बात ध्यान रखने वाली है।
इसको ध्यान रखिएगा, बाकी सब चीज़ें वही हैं। तो मैं उन सब चीज़ों को नहीं एक्सप्लेन कर रहा हूँ और इतना एग्जाम में पूछे भी नहीं जाएंगे, आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तीन तरीके की सरफेस से बने हुए यहाँ पर अपने पास लेंस है। अगर मान लो दोनों तरफ कॉनकेव हो जाए तो इसको बाई कॉनकेव बोलते हैं। एक तरफ प्लेन सरफेस है, एक तरफ कॉनकेव है, इसको प्लेनो कॉनकेव बोलते हैं। एक तरफ कॉन्वेक्स है, एक तरफ कॉनकेव है, इसको कॉन्वेक्सो कॉनकेव बोलते हैं। तो ये तीनों नाम से जानिएगा, आपको डिफ्रेंशिएट करने के लिए क्वेश्चन आ सकता है। अब मैंने अगर कॉन्वेक्स लेंस ले लिया और उस पर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल मैंने लाइट रे डाली जैसे उसमें डालते थे, तो इसमें क्या हो रहा है कि कन्वर्ज हो जा रहा है। कहाँ कन्वर्ज हो रहा है? एक पॉइंट पर कन्वर्ज हो जा रहा है, इसी को फोकस बोलते हैं, जहाँ पर कन्वर्ज होता है। मैंने प्रिंसिपल फोकस निकालना आपको स्फेरिकल मिरर में बताया था, लेकिन यहाँ पर देखो गाइज उल्टा हो रहा है। वहाँ पर कॉनकेव जो था वो क्या कर रहा था, वो कन्वर्ज करा रहा था। यहाँ पर जो कॉन्वेक्स है वो कन्वर्ज करा रहा है लाइट रेज को। और कॉनकेव में देखेंगे तो कॉनकेव लेंस की जो प्रॉपर्टी होती है डाइवर्ज कर देता है, स्फेरिकल मिरर में कॉनकेव की प्रॉपर्टी क्या थी, वो कन्वर्ज कर देता था। तो ये चीज़ें अलग अलग हैं और यही बातें ध्यान रखनी है जिसमें क्वेश्चन गलत होते हैं। अगर आपको ये बातें ध्यान रहेंगी तो क्वेश्चन आपका सही होगा। तो यहाँ पर मैं क्या देखता हूँ, अगर किसी लाइट रे को पास कराता हूँ कॉनकेव लेंस से तो उसको डाइवर्ज कर देता है। और जब हम डाइवर्ज वाले को मिलाते हैं, अगर हम इसको रिट्रेस करें, पीछे पाथ इसका एक्सटेंड करें, तो हम क्या देखते हैं कि एक पॉइंट से लगता है ऐसे कि जितनी भी डाइवर्जेड इतनी जितनी भी ये डाइवर्ज्ड लाइट रे हैं ये किसी एक पॉइंट से आ रही हैं, तो इसी पॉइंट को फोकस बोलते हैं। अब इसका फोकस जो होता है कॉनकेव का वो वर्चुअल होता है और जो कॉन्वेक्स का फोकस होता है वो रियल होता है। रियल क्यों होता है? देखो ये खुद रिफ्लेक्ट होने के बाद एक पॉइंट पर हो रही है और इसमें हमको कैसा हो रहा है कि अपीयर हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि यहाँ से सारी लाइट रेज जा रही हैं, तो यहाँ पर वर्चुअल हो जा रहा है। और स्फेरिकल मिरर में मैंने उल, इसका उल्टा होता है। मैंने स्फेरिकल मिरर में कॉनकेव वाले में बताया था, कॉनकेव जब हम स्फेरिकल मिरर लेते थे तो उसका फोकस कैसा रहता था, रियल रहता था और कॉन्वेक्स वाले का वर्चुअल रहता था। लेकिन यहाँ पर उसका अपोजिट है क्योंकि ये मिरर नहीं लेंस।